नमस्कार, आई होप बहुत अच्छे से आप अपनी स्टडी कंटिन्यू कर रहे हो और आई होप अभी तक आप वेट कर रहे थे कि नेक्स्ट वीडियो में मैम क्या लेके आने वाले हैं। तो नेक्स्ट वीडियो को शुरू करने से पहले लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर। तो बेटा आज जो हम डिस्कस करने वाले हैं सिंप्लीफिकेशन की नेक्स्ट टाइप, यानी कि अगर आपको क्या दिया हुआ है मिक्स्ड फ्रैक्शन, कैसा फ्रैक्शन मिक्स्ड, यानी कि अगर आपको क्वेश्चन कैसे दिया हुआ है, ध्यान से देखना बेटा, काफ़ी अच्छी ट्रिक आज की होने वाली है। अगर आपको क्वेश्चन दिया है क्या three plus four by seven, कैसा फ्रैक्शन है ये, कैसा है इम्प्रॉपर, सॉरी इम्प्रॉपर नहीं प्रॉपर। इम्प्रॉपर में क्या होता है, न्यूमरेटर बड़ा होता है डिनोमिनेटर से। जो ये वाली ट्रिक है ये अप्लाई होगी सिर्फ उन पे जिन पे क्या है न्यूमरेटर, यानी कि जो आपका अंश है, अंश की जो वैल्यू होगी वो हमेशा छोटी होगी किससे, हर से। कहाँ पे अप्लाई होगा, जिसमें अंश की वैल्यू हर से छोटी होगी, यानी कि जो न्यूमरेटर है आपका, न्यूमरेटर की वैल्यू किससे, डिनोमिनेटर से छोटी होगी, तो ही आपकी ये वाली ट्रिक अप्लीकेबल है। ध्यान से देखना बेटा, सबसे पहले आप क्या करते हो, एलसीएम लेते हो। एलसीएम लिया, कितना आ गया यहाँ से सेवन, वन सेवन से सेवन, सेवन थ्री से ट्वेंटी वन, तो ट्वेंटी वन प्लस फोर कितना आ गया ट्वेंटी फाइव बाई सेवन। सबसे पहले इसको ऐसे सोल्व करते हो, फिर इसको क्या करते हो डिवाइड, डिवाइड करके यहाँ से कितना आ गया सेवन थ्री से ट्वेंटी वन, यहाँ से बचा फोर, यहाँ से यहाँ तक गए, कितना आ गया three into four by seven is your answer. कितना आ गया यहाँ से, वो नंबर दिया हुआ है three minus five by eight, क्योंकि जब आपने ये लिखा ना बेटा, पहला क्वेश्चन क्या था three plus five by seven, इसका मतलब क्या है, आप मिक्स फ्रैक्शन को एज इट इज लिख सकते हो three into five by seven, ठीक है, क्या लिख सकते हो three into five by seven direct. अगर बीच में किसका साइन है, प्लस का साइन, क्योंकि इसको आप कैसे रिप्रेजेंट करते हो, बीच में प्लस का साइन लगा के सोल्व करते हो, ठीक है। थ्री सेवन से twenty one, twenty one plus five twenty six, twenty six by seven is your answer. अगर आपके पास माइनस का साइन आता है तो कंफ्यूजन क्रिएट हो जाती है, तो माइनस के साइन में आपने क्या करना है, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, आपको ऐसे नहीं सॉल्व करना है। एलसीएम लिया एट, एट थ्री से twenty four, twenty four minus five यानी कि नाइनटीन बाई एट। आपने ऐसे नहीं करना, आपने क्या करना है, ये तो था आपका पूरा जो आप करते आए हो, अब आपने क्या अप्लाई करनी है ट्रिक, क्या ट्रिक अप्लाई करनी है, ध्यान से देखना। जो भी आपको नंबर दिया हुआ है उस नंबर में वन कम कर देना, ये जो होल नंबर है इसमें वन कम कर देना, माइनस वाले में डायरेक्ट अटैच नहीं कर सकते, प्लस वाले में डायरेक्ट अटैच कर सकते हो। यहाँ पे देखो ये थ्री है, थ्री में से वन गया टू, थ्री में से वन गया बेटा आपका टू। उसके बाद आपने क्या करना है, ध्यान से देखना, इसमें से वन कर, कम करने के बाद यहाँ पे आपका क्या बना, ध्यान से देखना। जब आपने इसमें से वन कम किया, ठीक है, जब आपने इसमें से क्या कम किया वन, अब क्या देखना है, यहाँ आएगा इन दोनों वैल्यूज का डिफरेंस। डिफरेंस यानी कि एट में से फाइव गया थ्री, कितना, एट में से फाइव गया थ्री, और डिनोमिनेटर आपका क्या रहेगा, यही सेम नंबर। फॉर एग्जाम्पल एक और क्वेश्चन हम आपका कर लेते हैं सेम ट्रिक से, ध्यान से देखना। अगर आपको क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, अगर वो क्वेश्चन देता है four minus seven by eight, इसको कैसे चेंज करोगे? कुछ नहीं करना बेटा, इसमें से एक कम, इसमें से एक कम, फोर में से एक कम, थ्री, कितना आ गया थ्री। यहाँ पे ऐसे साइन बनाओगे मिक्स फ्रैक्शन वाला। इन दोनों के बीच का गैप, गैप कितना है एक, गैप कितना है एक, एट में से सेवन गया वन, एट में से सेवन गया वन, सेवन में से एट माइनस वन करके माइनस वन मत लिख देना, बस यहाँ पे क्या करना है सेवन और एट के बीच का डिफरेंस देखना है कि कितने डिजिट्स कम है यहाँ पे। तो यहाँ से देखो एट में से सेवन गया वन, तो वन आपका न्यूमरेटर और यहाँ से ये आपका डिनोमिनेटर। तो आंसर क्या आ गया three into one by eight. एक बार चेक भी कर लेते हैं, ध्यान से देखना बेटा, LCM will be eight, eight four ज़ा thirty two, thirty two minus seven, तो कितना बना यहाँ से थर्टी टू में से सेवन गया twenty five, twenty five by eight, eight three ज़ा ट्वेंटी फोर और वन बच गया, तो आंसर क्या आ गया three into one by eight. इतना लंबा प्रोसीजर करने की बजाय सिर्फ आपने एक स्टेप में आंसर करना है। जो ये फोर है, फोर में से वन कम कर देना है, क्या बना थ्री। इन दोनों के बीच का क्या देखोगे डिफरेंस, डिफरेंस कितना है वन, और डिनोमिनेटर क्या रहेगा यहाँ से एट, तो आंसर कितना आ गया three into one by eight. Now move to our next question, question number, ध्यान से देखना बेटा, अगर इसी के अंदर कुछ दो मिक्स फ्रैक्शन आ जाए तो आप कैसे सोल्व करोगे? ध्यान से देखना बेटा, बहुत इजी सा कुछ क्वेश्चन होने वाला है। अगर वो देता है five into one by four plus seven into one by four, as you know जो मिक्स फ्रैक्शन है उसको कैसे लिखोगे, five plus one by four plus seven plus one by four. जो आपका होल नंबर है, होल नंबर यानी कि पूरा नंबर यानी कि नेचुरल नंबर, प्राकृत जो संख्याएं हैं आपकी, उनको अलग से ऐड कर दो, अलग से प्लस कर दो, तो कितना आ गया फाइव प्लस सेवन। यहां से बीच में प्लस का साइन क्या बचा one by four plus one by four. Five में सेवन ऐड करोगे, पांच में सात ऐड करोगे, पांच और सात बारह, बीच में प्लस का साइन, यहाँ से four, one plus one two, तो टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, तो कितना आ गया twelve into one by two is your answer. कितना आ गया twelve into one by two is your answer. अगर मैं नेक्स्ट टाइप करती हूँ यानी कि इसी में माइनस वाले क्वेश्चन अगर करती हूँ तो ध्यान से देखना बेटा, उसमें थोड़ा सा लॉजिक चेंज हो जाता है, ध्यान से देखना।
जो माइनस वाले क्वेश्चन है उनको कैसे करेंगे? फॉर एग्जाम्पल आपको दिया हुआ है question twelve minus seven into one by two, तो आप क्या करोगे? सबसे पहले ट्वेल्व माइनस, इसको कैसे लिख सकते हो? Seven plus one by two. अब ब्रैकेट के बाहर माइनस है तो इसका मतलब क्या है, अंदर वाली जो जितनी भी टर्म है उनका साइन चेंज हो जाएगा, प्लस है तो माइनस, माइनस है तो प्लस कर दो। ट्वेल्व माइनस सेवन और माइनस वन बाई टू, क्या बना यहाँ से? ट्वेल्व माइनस सेवन और माइनस वन बाई टू। बेटा ट्वेल्व में से सेवन गया फाइव, फाइव में से वन बाई टू, आपको वही ट्रिक अप्लाई करनी है। कितना नंबर है? फाइव, फाइव में से वन गया फोर, तो कितना आ गया? फोर इंटू, अब इन दोनों के बीच का गैप देखो, गैप कितना है? वन, टू में से वन गया वन, और डिनोमिनेटर क्या बना? टू, तो आंसर क्या आ गया? Four into one by two. Clear? कितना सिंपल सा क्वेश्चन आपका हो गया अगर आप देखो तो। अगर इसी के अंदर और ज़्यादा ट्रिक्स यानी कि और ज़्यादा क्वेश्चंस यानी कि और ज़्यादा टर्म्स अगर मैं अप्लाई करूं तो देखो बेटा कैसे आएगा। ये तो था सिंपल आपके पास टू टर्म्स वाला। अगर इसके अंदर मैं बहुत सारी टर्म्स प्लस करूं, जैसे कि आपको क्वेश्चन दिया हुआ है five into one by six plus seven into one by two plus four into one by three और minus six into one by six, तो आप क्या करोगे? सबसे पहला काम, सबसे पहला काम इसको क्या लिखो? Five plus one by six, इसको क्या लिखो? Seven plus one by two, इसको क्या लिखो? Four plus one by three. यहां से देखो माइनस का साइन है तो minus six plus one by six. इस माइनस के साइन की वजह से, इस माइनस के साइन की वजह से जो अंदर ब्रैकेट के अंदर जो भी टर्म आपको गिवन है वो क्या हो जाएगी? नेगेटिव। तो ध्यान से देखना, five plus one by six plus seven plus one by two plus four plus one by three minus six और minus one by six. Whole number जितने हैं, जितने भी आपके होल नंबर हैं उनको क्या कर लो एक साथ, फाइव सेवन फोर और माइनस। ध्यान से देखना, five plus seven plus four और माइनस सिक्स। जो बाकी बचे प्लस के साइन के साथ उनको अलग से one by six, one by two, one by three और माइनस वन बाई सिक्स। यहां से देखो बेटा फाइव प्लस फोर नाइन और नाइन प्लस सेवन सिक्सटीन, तो कितना आ गया? सिक्सटीन में से सिक्स गया ten. Five plus four nine और नाइन और सेवन सिक्सटीन। ध्यान से देखना बेटा, पांच और सात बारह, बारह और चार सोलह, सोलह में से छह गए दस, बीच में किसका साइन है, प्लस का, तो प्लस। ध्यान से देखो वन बाई सिक्स प्लस का वन बाई सिक्स माइनस का कैंसिल। अब इन दोनों का अगर एलसीएम लूं, एलसीएम लूं तो सीधा सीधा सिक्स, इसकी मल्टीप्लाई इसके साथ, इसकी मल्टीप्लाई इसके साथ, थ्री प्लस टू कितना आ गया यहाँ से फाइव। अब बीच में किसका साइन है, प्लस का, तो डायरेक्ट अटैच कर सकते हो, क्या आंसर आ गया, ten into five by six is your answer. Plus का साइन है तो डायरेक्ट क्या कर दोगे, अटैच, तो यहां से आपका आंसर कितना आ गया, five into ten into, ten into five by six. इसी के अंदर एक दो क्वेश्चंस की प्रैक्टिस और कर लेते हैं ताकि आपको इजी हो जाए। ध्यान से देखना बेटा, अगर क्वेश्चन देता है, अगर वो क्वेश्चन देता है कुछ बड़ा सा टर्म आपको दे दिया, मान लो twelve hundred minus five into one by four और प्लस ट्वेंटी फाइव, तो क्या करोगे? सबसे पहले जो होल नंबर है उनको एक साइड लेके जाओ। होल नंबर क्या है यहाँ पे, ट्वेंटी फाइव और ये, तो प्लस किया, ये बन गया। यहां से इसको कैसे लिखोगे, five plus one by four, इस माइनस की वजह से ये दोनों भी माइनस के, तो twelve twenty five minus five और माइनस वन बाई फोर, तो ये कितना बन गया, इसमें से इसको माइनस किया तो कितना बन गया, ट्वेल्व ट्वेंटी और minus one by four. Minus के लिए बहुत सिंपल सी ट्रिक थी, यहां से क्या किया, माइनस वन किया, क्या किया, माइनस वन। अगर इसको माइनस वन करूंगी तो क्या बन गया, ट्वेल्व नाइनटीन। इन दोनों के बीच का गैप कितना है, फोर में से वन गया थ्री, थ्री आपका क्या बन गया न्यूमरेटर, और ये फोर आपका क्या बन गया डिनोमिनेटर, ये आपका क्या आ गया आंसर, ये आपका क्या आ गया यहां से answer. And if you like it तो subscribe and share. I hope share तो आप कर ही चुके होंगे पहले। तो बेटा अब आते हैं इसी के अंदर एक सिंपल से लॉजिक यानी कि एक एक्सेप्शन की साइड। ध्यान से देखना बेटा, एक बार हम फिर से दोबारा से ट्रिक को रिव्यू कर रहे हैं। अगर आपके पास प्लस लिखा है, क्या लिखा है, four plus one by five, तो इसको आपने कुछ नहीं करना, ये प्लस का साइन हटाओ और डायरेक्ट लिख दो four into one by five. Question कहाँ आता है, जब आपको माइनस दे दिया, क्या दे दिया, माइनस, तो आप क्या करोगे, कुछ नहीं करना बेटा, जो ये होल नंबर है इसमें से वन माइनस कर दो, इसमें से वन माइनस किया कितना बन गया टू, और साथ में ये आपका न्यूमरेटर, ये आपका डिनोमिनेटर। न्यूमरेटर क्या आएगा, इन दोनों के बीच का गैप, गैप कितना है, फाइव में से वन गया फोर, और यहाँ क्या है डिनोमिनेटर, डिनोमिनेटर क्या आ गया फाइव, तो आंसर क्या आ गया two into four by five. जिसको डाउट है एक बार करके देख लो, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, fifteen minus one fourteen, fourteen by five, तो फाइव टू ज़ा टेन, बच गया फोर और फाइव। क्लियर।
सेकंडों में आपके क्वेश्चन सोल्व हो जाएंगे अगर ट्रिक आपको समझ आ गई तो। नेक्स्ट, अगर इसी के अंदर एक एक्सेप्शन आता है, एक पॉइंट आता है, ध्यान से देखना, कई बच्चों को यहाँ पे कंफ्यूजन रहेगी या माइंड में क्वेश्चन ये आएगा, इन केस यहाँ वन आ जाता है कि यहाँ पे क्वेश्चन आ जाता है one minus two by five, तो क्या करोगे? One minus one zero, zero को रिप्रेजेंट करने की कोई जरूरत नहीं है। ध्यान देना बेटा, वन माइनस वन जीरो, तो इस जीरो को रिप्रेजेंट करने की कोई जरूरत नहीं है, जीरो को लिखने की कोई जरूरत नहीं है। अगर आपके पास जीरो बन रहा है तो जीरो को मत लिखो, आपने क्या करना है, इन दोनों का गैप, फाइव में से टू गया थ्री और बाई में फाइव, तो आंसर कितना आ जाएगा, direct three by five is your answer. तो ये थी बेटा आज की ट्रिक, मिलते हैं आपको नेक्स्ट ट्रिक में। Thank you so much.